गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, हम लोग Chapter 2 Noun के बारे में पढ़ रहे थे, ठीक है। तो हमने Noun का डिफिनेशन देखा था, proper noun के बारे में जाना था, एक्सरसाइज किया था, और होमवर्क के रूप में आपको common noun से जुड़े एक्सरसाइज सी वन और सी टू दिए गए थे। तो हम लोग पहले सी वन और सी टू का आंसर देख लेते हैं, मिला लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। ठीक है, तो common noun, ठीक है, ऐसे Noun जो लोगों के, जगह के, ठीक है, प्लेसेस के, चीज़ों के कॉमन नाम बताते हो, ठीक है, जो कॉमन नाम से हो, जनरल नाम उनके जो हो, जिससे फेमस हो। तो यहाँ पे आपको, ठीक है, पहले क्वेश्चन में क्या करना था कि यहाँ पे आपको नाम दिए गए हैं, बहुत सारे कॉमन Nouns दिए गए हैं, उनको अलग अलग कैटेगरी में डिवाइड करना है। तो सबसे पहले पीपुल को देखते हैं, ठीक है। तो पीपुल में कौन कौन से इनमें से आएंगे? आर्टिस्ट, ठीक है, आर्टिस्ट लोगों का ये ग्रुप है, कलाकार लोग को कहा जाता है, ठीक है। तो वो कॉमन इसलिए है कि कलाकार, कोई भी कलाकार हो, ठीक है, चाहे वो पेंटर हो, चाहे वो मतलब किसी भी टाइप का कलाकार हो सकता है, तो उसको हम आर्टिस्ट बोल सकते हैं, ओके। और इसमें डेंटिस्ट है, ओके। अब डेंटिस्ट में कोई एक चीज़ स्पेशल नहीं है कि कोई मेल डेंटिस्ट है या फीमेल, ठीक है। अगर वो मेल या फीमेल कोई भी है, तो अगर वो डेंटिस्ट है तो ठीक है, वो common noun में है। और ठीक है, सेफ है, यानी जो रसोइये होते हैं, और सिंगर है, ओके, और बेकर, ठीक है, ये केक बना लेते हैं, केक बनाते हैं जनरली। तो पीपल में ये पांच हो गए। फिर प्लेसेस हम लोग देख लेते हैं। प्लेसेस में लाइब्रेरी है, ठीक है, और मार्केट है, ठीक है। अब मार्केट भी कोई छोटा बड़ा, मतलब किसी भी मार्केट हो, मार्केट को सीधा हम लोग क्या बोलते हैं, मार्केट। होटल है, ठीक है, कोई 3 स्टार 4 स्टार 5 स्टार नहीं, सीधा होटल। और एयरपोर्ट है, ठीक है, ये इंटरनेशनल भी हो सकता है, नेशनल भी हो सकता है, तो एयरपोर्ट। प्लेग्राउंड, ठीक है, चाहे छोटा बड़ा कुछ भी हो, तो प्लेसेस कॉमन में है, तो कॉमन में क्या है, उसको प्लेग्राउंड बोल देते हैं सीधा। ऐसे एनिमल्स के बारे में बात करें तो एनिमल्स में देखिए स्नेक है, ठीक है, पैरोट है, क्रोकोडाइल है, गोट है और ईगल है, ओके। थिंग्स, अगर वस्तुओं की बात करें चीज़ों में, तो कौन कौन से हैं? गेट, ठीक है, चेयर, रेडियो, काइट पतंग है, लैडर सीढ़ी है, तो ये, ओके। हमें इस तरह से इनमें से छाटना था, तो हमने पूरा छाट लिया। अब हम सी टू देखते हैं। सी टू में क्या है? Underline the common nouns in the sentences. तो आपका सेंटेंस दिए गए हैं उसमें, ठीक है, common noun को अंडरलाइन करना है। कहीं भी आपको मतलब एक से ज़्यादा भी हो सकता है किसी में, तो आपको ध्यान देना है। तो हम लोग देखते हैं, there is a little bird in the garden. तो यहाँ पे बर्ड, अब किस बर्ड की बात कर रहे हैं हम, ठीक है, तो नहीं हम कॉमन रूप से सिर्फ बर्ड बोल रहे हैं सारे बर्ड्स के लिए, तो बर्ड और गार्डन, ठीक है, गार्डन में प्लेस है, तो वो।
The teacher is not in the class, तो यहाँ पे क्या है, टीचर। अब टीचर मेल है कि फीमेल, इससे हमको कोई मतलब नहीं है, हम सीधा क्या बोल रहे हैं, टीचर। तो टीचर हो गया। और क्लास, ठीक है, क्लास common noun नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि क्लास जनरली हम लोग किसके लिए यूज करते हैं, हम सारे स्टूडेंट्स के लिए यूज करते हैं। तो ये ग्रुप में collective noun, अभी आप नेक्स्ट में पढ़ेंगे अभी आगे कि collective noun क्या होता है, तो उसमें आता है। कविता है जब प्रेटी डॉल, तो यहाँ पे डॉल क्या है, कोई भी डॉल हो सकता है, ठीक है, बेबी डॉल, बारबी डॉल, कोई भी डॉल के लिए यूज कर रहे हैं, तो ये क्या है, common noun में डॉल। इसके बाद डोरबेल, ठीक है, डोरबेल और कैंडी, ठीक है, टॉफ़ी, तो ये कोई भी तरह का कैंडी हो सकता है। तो ये हमने common noun जो इनमें से उनको अंडरलाइन कर दिया है। हम लोग आगे देखते हैं आज के लिए proper noun, जिसका हम लोगों ने पढ़ लिया है कि proper noun क्या होता है, कि कुछ खास लोगों के, पार्टिकुलर लोगों के, जगहों के या चीज़ों के, ठीक है, जानवरों के जो स्पेशल नेम होते हैं, ठीक है, उनके जो कुछ स्पेसिफिक नेम होते हैं उन्हीं को क्या कहता है, proper noun. जैसे कि अगर लोगों में बात करें तो भगवान श्री राम, महात्मा गांधी, ठीक है, तो मतलब कुछ लोग स्पेशल लोगों का नाम है, पंडित जवाहरलाल नेहरू, तो किसी नाम है। प्लेस जैसे आगरा, दिल्ली, ठीक है। एनिमल्स में बात करें तो कोई भी आप एनिमल्स ले सकते हैं, और चीज़ों में कोई भी एनिमल्स, मतलब ये स्पेशल नेम्स हैं, जैसे किसी एक को ही कहा जाए, ये मतलब इसमें होता है ना कि दो लोग को नहीं कहा जा सकता, उस तरह से। तो आपके यहाँ पे डी वन क्या दिया हुआ है, today is Sapna's first day in her new school. तो आज सपना का, ठीक है, पहला दिन है अपने नए नए स्कूल में। She is telling the class about herself, तो क्लास को अपने बारे में बता रही है। रीड what she says, तो आपको ये रीड करना है क्या वो कह रही है। अंडरलाइन द proper Nouns, ठीक है, अगर proper noun होगा तो आपको क्या करना है, अंडरलाइन करना है जहाँ भी आपको proper noun दिखेगा, and circle the common nouns, अगर आपको common noun जहाँ भी दिखेगा उसको क्या करना है, सर्कल कर देना है, ठीक है। तो इस फाइव लाइन से कहीं भी कुछ भी हो सकता है, तो आपको ध्यान देना है। जैसे यहाँ पे my name is सपना, तो सपना क्या है, proper noun है, तो हमको इसको क्या करना है, अंडरलाइन कर देंगे, ओके। और यहाँ पे क्या है, राइटर, तो राइटर कोई भी राइटर हो सकता है, तो यहाँ पे common noun है, इसको क्या कर देंगे, सर्कल कर देंगे। तो इस तरह से आपको बाकी भी देखना है। डी टू क्या करना है, arrange the proper and common nouns in the correct columns. तो यहाँ पे आपको, ठीक है, बहुत सारे दिए गए Noun, ओके, तो आपको common noun अलग छाटना है, proper noun अलग छाटना है, ओके। जैसे बॉय है तो बॉय किस में जाएगा, common noun में। ऐसे मिस मटिल्डा है तो मिस मटिल्डा कोई एक ही होंगी जिनका एक नाम है मिस, तो वो ठीक है मिस मटिल्डा तो proper noun में। तो इस तरह से आपको बाकी सबको भी अलग अलग करना है। इसके बाद है collective noun, तो हम लोग को collective noun के बारे में पढ़ना है।
Names of groups of people, animals और things are called collective nouns. तो ठीक है, तो अगर लोगों के, जानवरों के और किसी चीज़ों के, ठीक है, ग्रुप में जो नाम हो, मतलब ग्रुप क्या होता है, जब कोई भी चीज़ एक या एक, मतलब एक से ज़्यादा हो, ठीक है, एक होगा तो सिंगल हो गया, एक से ज़्यादा मतलब दो, तीन, चार, दस, बारह, पचास, सौ, ठीक है, अगर वो ग्रुप में होंगे तो उनका जो नाम होता है वही क्या कहलाता है, collective noun. जैसे अ बंच ऑफ कीज, ठीक है, बंच ऑफ कीज, यहाँ तो जो बंच है वो क्या है, collective noun है। यहाँ बंच ऑफ कीज का मतलब क्या है, यहाँ पे बहुत सारी चाबियाँ हैं, ठीक है, कम से कम दो चाबियाँ तो है, दो से ऊपर ही हैं, दो तीन चार कुछ भी हो सकती हैं, ठीक है। अ लिटर ऑफ पपीज़, ठीक है, तो यहाँ पे लिटर किस लिए यूज किया है, जब बहुत सारे पपीज़ होंगे तो उनको क्या बोला जाएगा, लिटर, ठीक है। अ क्वायर ऑफ सिंगर्स, तो सिंगर्स जब बहुत सारे सिंगर्स एक साथ गाते हैं या फिर ग्रुप में होते हैं वो क्या क्वायर बोला जाता है, ग्रुप एक तरह से, ठीक है। तो सिंगर्स का जो ग्रुप होता है उसको क्या बोलते हैं, क्वायर। तो क्या है, अ बुके ऑफ फ्लावर्स, ठीक है, तो बहुत सारे फ्लावर्स होते हैं उनको क्या बुके कहा जाता है। अ स्कूल ऑफ फिश, तो बहुत सारी जब मछलियाँ होती हैं उनको क्या ग्रुप में स्कूल कहा जाता है। When we speak about a group we speak about it as one group even though there are many in it. तो जब हम लोग किसी ग्रुप के बारे में बात करते हैं, ठीक है, तो हम कैसे उसमें वन की बात करते हैं, किसी एक सिंगल ग्रुप की बात करते हैं, ठीक है, जबकि उसमें बहुत सारे लोग होते हैं। तो यहाँ पे जैसे आपको रिमेंबर में बताया भी गया है क्या कि a choir of singers is singing, तो अब क्वायर ऑफ सिंगर्स जो क्या है, एक ग्रुप है, ठीक है, कैसा, कितने ग्रुप है, एक, तो इसके लिए हम क्या यूज कर रहे हैं, is. A choir of singers are singing, ये गलत है, क्योंकि ये जो क्या है क्वायर ऑफ ग्रो सिंगर्स है वो एक ग्रुप है, तो हम एक ग्रुप के साथ आर नहीं लगाएंगे, ठीक है। वही चीज़ यहाँ बताया जा रहा है आपको कि जब हम ग्रुप के बारे में बात करते हैं तो किसके बारे में बात करते हैं, सिर्फ एक ग्रुप के बारे में बात करते हैं, तो इसलिए a set of keys is called a bunch though it has many keys in it. तो सेट ऑफ की जो है, ठीक है, बहुत सारी चाबियों का जो गुच्छा होता है उसको क्या बोलते हैं, बंच, ठीक है, गुच्छा या बंच ही होता है। तो इसको बंचेज नहीं कहा जाता है, बंच कहा जाता है, जबकि उसमें बहुत सारी चाबियां होती हैं। A group of singers is called a choir, ठीक है, तो जो सिंगर्स का ग्रुप है उसको क्या कहा जाता है, क्वायर कहा जाता है, जबकि उसमें बहुत सारे सिंगर्स होते हैं। तो उसी तरह से यहाँ पे वर्ड लिस्ट दिया गया है, ठीक है, collective Nouns का, जैसे आर्मी ऑफ सोल्जर्स, तो आर्मी ऑफ सोल्जर्स का मतलब क्या है कि बहुत सारे सोल्जर्स हैं उसको क्या कहा जाता है, आर्मी, ठीक है। ट्रूप ऑफ मंकीज, तो बहुत सारे जब मंकी होंगे क्या ग्रुप में क्या बोला जाएगा, ट्रूप। तो उनके ग्रुप का क्या नाम होता है ये बताया गया है, ठीक है। जैसे स्टिक्स, अगर बहुत सारी स्टिक्स हैं एक साथ तो क्या हो, बंडल बन जाती हैं, ठीक है। आंट्स के अगर बहुत सारी आंट्स हैं एक साथ तो क्या, कॉलोनी। बहुत सारे कार्ड्स हैं तो किस में, पैक, पैक बोला जाता है, ठीक है। जैसे एक पैक कितने, बावन कार्ड्स का होता है।
गीज हैं बहुत सारे तो गैगल, ठीक है। उससे सब प्लेयर्स हैं बहुत सारे, जैसे ग्यारह बारह जो भी उस टीम में हो तो क्या पूरा टीम बोला जाता है, ठीक है। जब भी टीम सब बोला जाता है, टीम का मतलब क्या है कि वो सारे उस टीम में जो भी प्लेयर्स हैं उन सबको बोला जाता है। लाइब्रेरी ऑफ बुक्स, ठीक है, जब बहुत सारी बुक्स होती हैं तो क्या लाइब्रेरी बोलते हैं उनको। कैटल, तो कैटल जब बहुत सारे ग्रुप में होंगे उनको क्या हर्ड बोला जाएगा, झुंड, ठीक है। उसी तरह से म्यूजिशियंस है, म्यूजिशियंस ग्रुप में होंगे तो क्या बैंड बनता है पूरा एक, ठीक है। उसी तरह से चोर होंगे तो चोर का एक क्या होता है, गैंग बनता है, बहुत सारे उसमें चोर होते हैं। और फ्लाइज का स्वाम। तो आपका ये जो क्या है नेक्स्ट है even look at the pictures, तो आपको यहाँ पे पिक्चर्स से देखना है, fill in the correct collective nouns, तो आपके यहाँ सही collective noun भरना है। यहाँ पे ऑफ शिप, तो अगर शिप का, ठीक है, झुंड है उसको क्या बोलते हैं। बनानाज का अगर ग्रुप है, ठीक है, मतलब बहुत सारे बनानाज उनको क्या बोला जाएगा। स्टूडेंट्स, अगर बहुत सारे स्टूडेंट्स बैठे हैं उनको क्या कहा जाएगा, ठीक है, ये क्या है। अरे बीज, तो अगर बहुत सारे बीज एक साथ है उनको क्या बोला जाएगा। ई टू में underline the collective nouns in the sentences below, तो नीचे आपको जो सेंटेंसेस दिए गए हैं उनमें जो collective Nouns हैं उनको क्या करना है, अंडरलाइन करना है। I saw flight of birds in the sky, ठीक है, तो मैंने क्या बहुत सारी चिड़ियों को आकाश में, ठीक है, उनका पूरा ग्रुप आकाश में उड़ते देखा, तो ग्रुप को क्या कहते हैं, फ्लाइट, ठीक है, यहाँ फ्लाइट को अंडरलाइन कर देंगे। उसी तरह से नेक्स्ट में the monkey ran with a bunch of bananas, तो आपको ये बताना है कि इसमें कौन सा वर्ड है जो collective noun है। The pride of lions roared loudly, a litter of kittens played in the garden, a fleet of ships sailed in the sea. तो आपको इसमें से ढूंढना है कि collective noun कौन सा है, उसको, ठीक है, अंडरलाइन करना है। तो आपको ई टू करना है, ठीक है, ई वन करना है और डी टू करना है और डी वन करना है। Okay, D one, D two, E one, E two, ये चार जो एक्सरसाइजें हैं आपको करनी है, ये होमवर्क के रूप में है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग, ठीक है, इन सब का पहले सॉल्यूशन देखेंगे और सिंगुलर एंड प्लूरल Nouns के बारे में पढ़ेंगे। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।